नमस्कार दोस्तों, 28 फरवरी 2022 से देश भर के सभी केंद्रीय विद्यालयों में 10 बजे सुबह से एडमिशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होने वाला है। इस संबंध में बहुत से पेरेंट्स को कई सारे कन्फ्यूज़न हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कन्फ्यूज़न दूर करने वाला हूं। जैसे कि बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि सरकारी नौकरी में नहीं हैं, उनको ये लगता है कि केंद्रीय विद्यालय में सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी करने वाले माता पिता के बच्चों का एडमिशन होता है, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोस्तों, अगर आप, आप कैटेगरी फाइव में आते हैं, कैटेगरी फाइव में वो माता पिता आते हैं जो सरकारी नौकरी नहीं करते हैं, तो दोस्तों अगर आप कैटेगरी फाइव में आते हैं तो भी आपके बच्चे का एडमिशन हो सकता है। दोस्तों, प्रोजेक्ट सेक्टर और इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग के जो केंद्रीय विद्यालय हैं उसमें आपकी जो कैटेगरी होगी वो कैटेगरी सिक्स होगी। ऐसे माता पिता जो सरकारी नौकरी नहीं करते हैं, जब वो अप्लाई करते हैं प्रोजेक्ट सेक्टर या फिर पीएसयू या फिर इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग के अंतर्गत आने वाले केंद्रीय विद्यालयों में, तो उनकी जो कैटेगरी होती है वो कैटेगरी छः होती है। इस बात को आप समझ लें। उसके बाद दोस्तों, अगर आप सरकारी नौकरी में नहीं हैं तब भी आपके बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन हो सकता है। तो ऐसे में माता पिता कौन सी कैटेगरी में फॉर्म भरें जिसमें उनके बच्चे का जो एडमिशन का चांस है वो थोड़ा ज़्यादा रहे। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि केंद्रीय विद्यालय में जो आरटी कैटेगरी के तहत एडमिशन होते हैं वो कैसे होते हैं। इसके साथ ही साथ बहुत से माता पिता को ये भी कन्फ्यूज़न रहता है कि जो आरटी के फॉर्म केंद्रीय विद्यालय में भरे जाते हैं क्या वो अलग से भरे जाते हैं। जैसे कि हर स्टेट में अलग अलग टाइम पे फ्री वाले जो एडमिशन होते हैं जिसे आरटी एडमिशन माना जाता है, उनका अलग अलग टाइम पे अलग अलग जो है फॉर्म वगैरह निकलता है, उसकी प्रक्रिया बिल्कुल अलग होती है। वो आपके आसपास के प्राइवेट स्कूल में भी एडमिशन लेने के लिए वो आरटी का जो फ्री एडमिशन का प्रोविज़न है वो दिया गया है। यहाँ पर जो केंद्रीय विद्यालय में आरटी का प्रोविज़न है वो जब आपके कक्षा एक के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म निकलते हैं उसी फॉर्म में ही ऑप्शन रहता है, आप आरटी के तहत फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो आरटी के तहत फॉर्म कैसे अप्लाई होता है दोस्तों, आरटी के तहत फॉर्म अप्लाई करने के लिए केंद्रीय विद्यालय में, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ केंद्रीय विद्यालय में अगर आप आरटीई कोटा के तहत फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप पहली बात तो डिसएडवांटेज ग्रुप या फिर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ग्रुप में आने आने चाहिए। ओके, तो दोस्तों डिसएडवांटेज ग्रुप कौन कौन से होते हैं, जैसे कि जो रिजर्व कैटेगरी होती हैं वो डिसएडवांटेज कैटेगरी में आती हैं। और इसके साथ ही साथ ऐसे सभी बच्चे जो किसी न किसी कारणवश सोशल सामाजिक कारण से या फिर किसी न किसी कारणवश जो है वो शिक्षा के क्षेत्र में पीछे रह गए हों, वो सभी जो है वो डिसएडवांटेज कैटेगरी में आएंगे। और ऐसे बच्चे जिनके माता पिता बीपीएल कार्ड धारक हैं, जिनके पास बीपीएल का सर्टिफिकेट है, और या फिर वो दुर्बल वर्ग में आते हैं, जैसे कि उनकी जो सालाना इनकम है वो उनके स्टेट के हिसाब से जो डिफाइन किया गया है, उनके राज्य में जो बताया गया है कि इससे कम अगर आपकी सालाना इनकम है तो आप लो इनकम ग्रुप में आएंगे। तो ऐसे बच्चे के जो माता पिता हैं वो एलिजिबल होते हैं और बच्चे भी एलिजिबल होते हैं आरटी के तहत एडमिशन लेने के लिए। तो दोस्तों, मैं आगे आपको केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा जारी की हुई जो ऑफिशियल एडमिशन गाइडलाइन है उसके आधार पर जानकारी देना चाहूँगा ताकि आपको सही सही जानकारी मिले। और इसके साथ ही साथ मैं एक बार फिर से आपको बता दूं कि जो केंद्रीय विद्यालय में आरटी एडमिशन होते हैं वो अलग हैं, जो अलग अलग स्टेट में आरटीई एडमिशन होते हैं प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन लेने के लिए वो अलग हैं। और केंद्रीय विद्यालय में जो आरटीई एडमिशन के लिए आपको अप्लाई करना होता है वो उसी फॉर्म में अप्लाई करना होता है जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे होते हैं। अगर आप डिसएडवांटेज ग्रुप में आते हैं और वहाँ पर एक डिस्टेंस का क्राइटेरिया होता है, यानी कि आपके घर से केंद्रीय विद्यालय की दूरी अगर ग्रामीण क्षेत्र में आठ किलोमीटर के रेडियल रेंज में है, रेडियल डिस्टेंस के रेंज में है, ठीक, तो आपको आरटीई के तहत आपका फॉर्म ऑटोमेटिकली ही चला जाता है। और इसी तरीके से अगर आप जो है शहरी क्षेत्र में हैं, यानी कि आपके आपका घर जो है वो शहरी क्षेत्र में है और आपके घर से केंद्रीय विद्यालय की दूरी जो पाँच किलोमीटर की रेडियल डिस्टेंस में है, तो आपका जो फॉर्म है वो ऑटोमेटिकली आरटीई कैटेगरी में चला जाता है अगर आप डिसएडवांटेज ग्रुप या फिर दुर्बल वर्ग से आते हैं तो। तो दोस्तों ये चीज़ें आपको समझ में आ गई आ गई होंगी। तो चलिए थोड़ा सा आरटीई के बारे में और जानकारी आपको दे देते हैं, ताकि जब भी आप अभी अट्ठाईस तारीख को अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरें अपने बच्चे का class 1 में एडमिशन के लिए। दोस्तों class 1 में एडमिशन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं क्योंकि फ्रेश एडमिशन होता है, बाकी उससे ऊपर की क्लासेस में ज़्यादातर सीट खाली ही नहीं रहती हैं, इसलिए class 1 पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। तो चलिए वीडियो में आपको बताते हैं कि आरटीई के लिए क्या-क्या रूल है एडमिशन गाइडलाइंस के हिसाब से, ताकि आपको समझ में आ जाए। जब भी आप अट्ठाईस तारीख दो हज़ार बाईस को फॉर्म भरें, जब आप फॉर्म भरने लगेंगे दोस्तों उससे पहले हम आपको डेमो दे के दिखाएंगे कि किस तरीके से आपको आरटीई का फॉर्म भरना है। अगर आप डिसएडवांटेज ग्रुप में आते हैं तो आपका फॉर्म आरटीई कैटेगरी में कैसे भराएगा, इसका हम जो है एक लड़के का फॉर्म भर के दिखाएंगे आपको, ताकि जो भी कन्फ्यूज़न रहेगी वो दूर हो जाए। तो चलिए आप थोड़ा सा जो रूल्स है, जो गाइडलाइंस हैं, उसको पढ़ लेते हैं और आपको समझा देते हैं। दोस्तों आपके सामने केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा जारी की हुई एक ऑफिशियल एडमिशन गाइडलाइन का पेज खुला हुआ है। यहाँ पर नोट वन लिखा हुआ है, जिसमें ये लिखा हुआ है कि डिफिनेशन ऑफ डिसएडवांटेज ग्रुप, ये आरटीई एडमिशन में जो डिसएडवांटेज ग्रुप होते हैं उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि डिसएडवांटेज ग्रुप में कौन-कौन से बच्चे आते हैं। और उसके बाद बी पार्ट में ये बताया गया है कि वीकर सेक्शन में कौन-कौन से बच्चे आते हैं। यदि आप कैटेगरी फाइव सिविल और डिफेंस सेक्टर के केंद्रीय विद्यालय में अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो उनके लिए, और अगर आप पीएसयू या फिर प्रोजेक्ट सेक्टर या फिर institute of higher learning category के केंद्रीय विद्यालय में फॉर्म भर रहे हैं तो आपके लिए कैटेगरी सिक्स लगेगी। ऐसे माता-पिता जो सरकारी नौकरी में नहीं हैं वो अपने बच्चे का फॉर्म भर रहे हैं तो। तो दोस्तों इसमें आप अगर डिसएडवांटेज ग्रुप से आते हैं या फिर वीकर सेक्शन से आते हैं और अगर यहाँ पर बताया गया जो डिस्टेंस का क्राइटेरिया है ये आप फॉलो करते हैं तो आपका जो फॉर्म है, जो आप अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस को फॉर्म भरेंगे अपने बच्चे का ऑनलाइन class 1 में एडमिशन के लिए, वो ऑटोमेटिक ही आरटीई कैटेगरी में चला जाएगा। और आरटीई कैटेगरी में टोटल स्ट्रेंथ का ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी कि यदि किसी केंद्रीय विद्यालय में किसी क्लास में चालीस सीटें हैं तो चालीस में से दस सीटें जो होती हैं वो आरटीई के लिए रिजर्व होती हैं और सबसे पहले एडमिशन जो होता है वो आरटीई कैटेगरी वालों का होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि डिसएडवांटेज कैटेगरी और वीकर सेक्शन, आप देख लीजिए कि क्या आप इन ग्रुप में से आते हैं। तो सबसे पहले child belonging to disadvantage group means a child belonging to the schedule caste, schedule tribe and the socially and educationally backward class और such other group having disadvantage owing to Social, cultural, economical, geographical, linguistic, gender और such other factor as may be specified by the appropriate government by notification section two D of R T act. तो दोस्तों ऐसे बच्चे जो कि शेड्यूल कास्ट, अनुसूचित जाति, शेड्यूल ट्राइब, अनुसूचित जनजाति, social and educationally backward class, OBC, non creamy layer और ऐसे सभी बच्चे जो किसी न किसी कारणवश पिछड़े रह गए हों, चाहे वो सामाजिक कारण हो, सांस्कृतिक कारण हो, आर्थिक कारण हो, भौगोलिक कारण हो, भाषा के आधार पर हो, लिंग के आधार पर हो, जितने भी फैक्टर जो कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के द्वारा डिफाइन किए गए हैं नोटिफिकेशन में, जो आरटीई एक्ट का नोटिफिकेशन सेक्शन टू डी है उसके हिसाब से, तो दोस्तों वो सारे बच्चे जो हैं वो डिसएडवांटेज ग्रुप में आते हैं। और इसी तरीके से वीकर सेक्शन में child belongings to the weaker section means a child belongings to such a parent or guardian declared by the court or institute whose annual income is lower than the minimum limit specified by the appropriate government by notification section 2E। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे बच्चे वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं जिनके माता-पिता या गार्जियन किसी कोर्ट के द्वारा या इंस्टीट्यूट के द्वारा ये बताया गया है कि उनके स्टेट में जो मिनिमम इनकम की लिमिट है लोअर इनकम में आने के लिए, ठीक है, उससे संबंधित अगर उनके पास प्रमाण पत्र है और तो दोस्तों वो जो है वीकर सेक्शन में आएंगे। The income limit regarding economically weaker sections will be applicable as notified by the state government concern. तो दोस्तों यहाँ पर जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में बच्चे आएंगे उनके लिए जो प्रमाण पत्र बनेगा वहाँ का जो स्टेट गवर्नमेंट है, उदाहरण के तौर पर जैसे अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो उत्तर प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट में जो लिमिट सेट की है कि इतने लाख रुपए से कम होने चाहिए आपकी इनकम, तब आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आएंगे, आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग में आएंगे। तो हर स्टेट का जो स्टेट गवर्नमेंट डिफाइन करेगी उसी के हिसाब से यहाँ पर आपको वीकर सेक्शन में रखा जाएगा। तो दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा कि डिसएडवांटेज ग्रुप और वीकर सेक्शन में कौन-कौन से बच्चे आते हैं। उसके बाद आरटीई के तहत एडमिशन लेने के लिए एक और क्राइटेरिया है, एक और रूल है जो आपको फॉलो करना होता है, definition of neighbourhood and proof of residence applicable for admission under RTE only. तो दोस्तों इसके लिए आपको since Kendriya Vidyalaya are located at place with varied density of population, they have been categorized as follows for determining the limits of neighbourhood. तो दोस्तों आरटीई कैटेगरी के लिए अगर आप फॉर्म भरते हैं तो इसको मैं आसान भाषा में अगर आपको बताऊं तो आपके घर से जो केंद्रीय विद्यालय की दूरी है वो पाँच किलोमीटर के रेडियस में होनी चाहिए। अगर आपका जो घर है वो शहरी क्षेत्र में आता है तो, और अगर आपका घर जो है वो ग्रामीण क्षेत्र में आता है तो आपके घर से जो केंद्रीय विद्यालय की दूरी है वो आठ किलोमीटर की दूरी के रेडियस में होना चाहिए, तभी आपका जो फॉर्म है वो आरटीई कैटेगरी में ऑटोमेटिकली चला जाएगा जब भी आप ऑनलाइन फॉर्म अपने बच्चे का भरेंगे केंद्रीय विद्यालय संगठन की ऑफिशियल एडमिशन वाली वेबसाइट पर। उसके बाद दोस्तों नोट टू यहाँ पर लिखा हुआ है, proof of residence shall have to be produced by all applicants. इस संबंध में आपको प्रूफ ऑफ रेजिडेंस जो है वो देना होता है कि आपके निवास का प्रमाण क्या है। A self declaration in writing form from the parent About distance may also be accepted to this effect subject to verification. आप एक जो है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दे सकते हैं, उसमें आप बताएंगे कि मैं इस बच्चे का माता या पिता हूँ और हमारे घर से जो केंद्रीय विद्यालय की दूरी है ये इतने किलोमीटर है। उसके बाद आपको वहाँ पर अपना साइन करके देना है और ये आपका जो डिस्टेंस है वो वेरीफाई भी किया जा सकता है। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट थे जो आरटीई एडमिशन से रिलेटेड थे, केंद्रीय विद्यालय में जो आरटीई एडमिशन होते हैं उससे संबंधित थे। और दोस्तों आप बिल्कुल इस बात को लेकर कंफ्यूज ना रहें, केंद्रीय विद्यालय में जो आरटीई के तहत एडमिशन होते हैं उसमें भी आपको फॉर्म केंद्रीय विद्यालय की जो एडमिशन वाली official website है, ये वेबसाइट भी मैं आपको खोल के दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों उसी वेबसाइट पर आपको जाके 28 तारीख से फॉर्म भरना होगा। मैंने बताया ना कि अगर आप डिसएडवांटेज ग्रुप या फिर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आते हैं और अगर आप ये जो डिस्टेंस का क्राइटेरिया है इसको फॉलो करते हैं तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑटोमेटिक आरटीई की कैटेगरी में चला जाएगा। आपको और कहीं दूसरे जगह से आरटीई में एडमिशन के लिए केंद्रीय विद्यालय में फॉर्म नहीं भरना है। तो दोस्तों जो एडमिशन वाली official website है मैं आपके सामने एक बार खोल के दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो। K V S online admission dot K V S dot G O V dot in, तो यहीं से आपको फॉर्म भरना है और कहीं से फॉर्म नहीं भरना है, चाहे आप आरटीई के लिए भर रहे हों या फिर नॉर्मल एडमिशन के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो भी आपको अपने बच्चे का class 1 में एडमिशन के लिए इसी वेबसाइट पर जाकर फॉर्म भरना है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से रजिस्टर पर जाके आप जो है रजिस्टर कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और जो अदर स्टेट के आरटीई होते हैं उन सबका अपना अलग-अलग वेबसाइट है, वहाँ से जो फॉर्म भरेंगे। और बहुत सारे पेरेंट्स को एक कन्फ्यूज़न और रहता है कि अगर हम केंद्रीय विद्यालय में आरटीई के तहत फॉर्म भरें तो क्या अदर जो हमारा स्टेट का आरटीई है उसमें फॉर्म नहीं भर सकते हैं? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप केंद्रीय विद्यालय में भी आरटीई के तहत एडमिशन के लिए फॉर्म भर सकते हैं और आपके स्टेट में जो आपके आसपास के प्राइवेट स्कूल में आरटीई के तहत फ्री एडमिशन होते हैं उसमें भी आप अपने बच्चे का फॉर्म भर सकते हैं। दोनों में भर सकते हैं, जहाँ भी आपके बच्चे का एडमिशन हो आप वहाँ पर जाकर एडमिशन करवा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, आपको अब कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। माता पिता को एक कन्फ्यूज़न और रहती है कि हमारे घर से केंद्रीय विद्यालय की दूरी इतनी है, 40 किलोमीटर है, 50 किलोमीटर है, या हमारे ज़िले में केंद्रीय विद्यालय है ही नहीं, तो क्या हम दूसरे ज़िले के केंद्रीय विद्यालय में अप्लाई नहीं कर सकते हैं, एडमिशन नहीं पा सकते हैं? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, आप देश भर के किसी भी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन ले सकते हैं, उसमें डिस्टेंस का कोई क्राइटेरिया नहीं होता है। डिस्टेंस की बात, दूरी की बात तब आती है जब आप आरटीई कैटेगरी में फॉर्म भरते हैं, ठीक है। जब आपका फॉर्म आरटीई कैटेगरी में भरा जाता है तो वहाँ पर डिस्टेंस मैटर करता है। अदरवाइज़ अगर आप कहीं और से भी किसी और केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो आपके लिए डिस्टेंस का कोई मैटर नहीं करता। हालांकि ये है कि अगर आप रहते हैं किसी और ज़िले में हैं, फॉर्म आपके बच्चे का एडमिशन किसी और ज़िले के केंद्रीय विद्यालय में हो जाता है तो आपके बच्चे को आने जाने में प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये हॉस्टल वाले स्कूल नहीं है, ये रेजिडेंशियल स्कूल नहीं है, इसमें हॉस्टल वगैरह नहीं होता है। तो आप मान के चलिए अगर आप ऐसे स्कूल में आपके बच्चे को एडमिशन मिल गया जो आपके घर से 100-150 किलोमीटर की दूरी पे है, तो आपका बच्चा कैसे अप डाउन करेगा डेली? तो इस बात को ध्यान में रख के इसलिए सुझाव दिया जाता है कि अपने आसपास के केंद्रीय विद्यालयों में ही फॉर्म भरें।
बस बाकी डिस्टेंस का कोई क्राइटेरिया नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आरटी कैटेगरी को छोड़कर। अगर आप आरटी कैटेगरी में फॉर्म भरते हैं तब आपके लिए डिस्टेंस का जो क्राइटेरिया है वो फॉलो करना होता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये पॉइंट भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, इससे हमें प्रोत्साहन मिलता है। हम और भी छोटी-छोटी जानकारियों को इकट्ठा करके आपके लिए लाते हैं ताकि बच्चों का जो एडमिशन है वो अच्छे से केंद्रीय विद्यालय में हो सके। दोस्तों आपके सामने ये जो वीडियोस दिख रही हैं इनको देखने के लिए आप इन पर क्लिक कर सकते हैं, इन वीडियोस को भी आप देख सकते हैं। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही एडमिशन से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोज़ और छोटी-छोटी जानकारियाँ हम टाइम टू टाइम आपको देते रहते हैं, आगे भी देते रहेंगे। फॉर्म भरने से लेकर एडमिशन तक हम आपके साथ रहेंगे। कोई भी प्रॉब्लम है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर भी हम आपका रिप्लाई करेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। बेल आइकन घंटी वाला निशान ज़रूर दबाइएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।